बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my YouTube channel unique cutting and stitching. कैसे हैं आप वीवर्स? मैं आज आपको Half Collar का गला बनाना सिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने टोटल सात इंच का ली है बुकरम और साढ़े आठ नीचे से ली है। इसको मैंने डबल कर दिया, ठीक है। यहाँ से मैंने तीन इंच का रखा है और यहाँ से भी मैंने तीन इंच ही रखा है। मार्किंग गौर से देख लीजिए, ठीक है। यहाँ से मैंने ढाई लिया है, सवा इंच यहाँ से मैंने ढाई लिया है, यहाँ से मैं सवा इंच यहाँ से रखूँगी और एक इंच यहाँ से रखूँगी। और मैंने इस तरह से तिरछी लकीर ड्रॉ कर दी और यहाँ से मेरा टोटल फासला गले का आठ इंच पे है, ठीक है। फिर मैंने यहाँ से यहाँ इसको वी कर दिया और थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा रख के कट करके प्रेस कर देना है मुझे इस गले को इस तरह से कपड़े पे। और ये मैंने इस तरह रखा था कि मार्किंग मेरी बिल्कुल परफेक्ट है। अब मैंने इस पीस को हटा दिया, इससे गला बिल्कुल सेट होके होता है। अंदर का पीस आप रख के प्रेस करें और फिर इसको हटा दें। सेंटर करा कमीज़ का, चौक का निशान लगाया, गले का सेंटर है बराबर से रखा, आलपिन वगैरह से सेट कर लें। सेंटर से पहले ये सिलाई आएगी और इस तरह से मैं सिलाई को इस तरह से ऊपर नहीं आएगी, यहाँ से आएगी बस, वो हम खुला रखेंगे। इस तरह से सिलाई आ गई, यहाँ से पेन के निशान से वाज़ेह हो रहा है। इस तरह से हम इसको काट लेंगे, ऊपर से नीचे तक गले को काटेंगे, कुटके लगाएंगे ताकि पलटने में आसानी हो। तीनों तरफ लगा लीजिए, ख्याल रखिएगा ऊपर से मैंने सिलाई नहीं की है। इस तरह से इसका कोना निकाल लीजिए कैंची की मदद से, आसानी रहती है। पलटने के बाद गले को प्रेस कर लीजिए और यहाँ से मैंने तीन इंच का फासला रखा और यहाँ से एक इंच का जो फ्रंट गले का था चौड़ाई में, वही चौड़ाई मैंने बैक पे रख के कट कर दिया। ये बैक गला मैंने काटा है, कॉलर अच्छी आएगी। देखें फासला बराबर होगा, तीन तीन इंच यानी छः इंच। आगे का गला भी छः पे था और पीछे का भी हम वही काटेंगे। यहाँ से इस तरह मैंने इसको सिलाई नहीं की थी और इसको हम नहीं जोड़ेंगे, सिर्फ यहाँ सिलाई करेंगे, बुकरम के पीस नहीं जोड़ेंगे इस तरह से। अब इसको पलट लीजिए। ये हमारा गले के कॉलर लगानी, इस तरह नहीं नापिएगा, स्ट्रेट करिएगा बिल्कुल गले को, बैक और फ्रंट गले को बिल्कुल स्ट्रेट। इस तरह नापें, कॉलर का नाप बिल्कुल सही आएगा। छः इंच आ रहा है तो बारह इंच की कॉलर बनेगी। इस तरह से मैंने बारह इंच का एक पीस लिया लंबाई में और चौड़ाई में मैंने ढाई इंच का लिया और सवा इंच पे मैं सेंटर से एक मार्किंग कर दूंगी। स्केल की मदद से मैंने मार्क कर लिया और गले की मेरी चौड़ाई तीन इंच थी तो यहाँ से मैंने तीन इंच रखा। जितनी गले की चौड़ाई गई उतना यहाँ से फासला रख के मार्क कर लेंगे। इस तरह से देखिए कॉलर बनाना सिखा रही हूँ, गौर से इस पॉइंट को देखिएगा। यहाँ से मैंने इसको मिलाया और यहाँ से मैंने एक लाइन इस तरह से ड्रॉ करी।
गोल कॉलर बनती है, ये बहुत खूबसूरत होती है और बहुत अच्छी आती है। इस तरह मैं सीधा लूँगी, राउंड में भी लेते हैं इसको, लेकिन मैं इसको स्ट्रेट ले रही हूँ इस कॉलर को इस तरह से। और मैंने थोड़ा थोड़ा सा ना ये हल्का हल्का सा कोने को ख़त्म किया, इस तरह से एक मार्किंग की, थोड़ा सा नीचे से राउंड में करा, नीचे से कॉलर लगेगी तो इस तरह से ये इसका शेप आ जाएगा। और इसको बराबर से काट लीजिए। वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा और फर्स्ट टाइम ज्वाइन किया है मेरे चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर आगे मत बढ़िएगा। ये देखिए इस तरह से मैंने डबल कपड़े पे प्रेस कर लिया है, सिंगल पे प्रेस करके डबल को पीछे कर दिया है और इस तरह से सिलाई कर ली है यहाँ तक, बिल्कुल इस तरह से। और नीचे से मैं आधा आधा इंच या आधा इंच से भी दो पॉइंट कम कर लीजिए, एक्स्ट्रा कपड़ा रख के कट कर दूँगी। ऊपर से मैं इसी तरह से थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ के सिलाई करने के बाद कुटके लगा लूँगी ताकि पलटने में आसानी हो। बैक साइड से इस्त्री करिए, फिनिशिंग आएगी। और ये देखिए सेंटर का निशान लगाइए, बैक गले से आसानी होगी लगाने में। ये देखिए सेंटर बैक पे भी मैंने लगाया, यहाँ भी, और जो पीस मैंने नहीं जोड़ा था देखिएगा किस तरह से लगाऊंगी कॉलर को। ये देखिए इस तरह से ये बिल्कुल गुम पैक हो जाएगी। और इस पे हम इस तरह से सिलाई लेके आएंगे, थोड़ा सा इसको यहाँ मोड़ देंगे। यहाँ से फिर हम छोड़ के किस तरह आगे करेंगे गौर से देखिएगा। इस तरह से यहाँ से लगाइए। ये देखिए बहुत आसान होती है, मुश्किल नहीं होती कॉलर लगाना, बस कटिंग कॉलर की आसान होनी चाहिए। बिल्कुल आसानी से कर लीजिए, बिल्कुल सही। इस तरह से यहाँ हमने रोका और अब हमने इस कपड़े को पलट दिया और सिर्फ सिंगल पे हमने करा क्योंकि बैक पे हम तुरपाई करेंगे। और यहाँ से दूसरी तरफ से हम कॉलर लगाएंगे, वो भी आप गौर से देखिएगा कि मैंने शुरू में जो लगाई थी कॉलर उससे थोड़ा चेंज लगाऊंगी। यहाँ से मैं इसको जहाँ तक मेरे कॉलर का बैक साइड है छोड़ दूँगी और फिर यहाँ से मैं इसको सिंगल लूँगी। उधर मैंने दोनों पीस लिए थे कॉलर लगाने में, यहाँ से मैं सिर्फ कॉलर को लगा रही हूँ अभी। बैक फ्रंट साइड की मैंने ये पट्टी नहीं ली, इस तरह मुझे आसानी रहेगी। अब मैं इसको पट्टी को लगाऊंगी। ये देखिए बुकरम की पट्टी अब मैंने लगाई है और इसको इसी तरह से मोड़ दिया जिस तरह मैंने फ्रंट पे मोड़ा था। अब ये बिल्कुल खूबसूरती से लग गई। प्रेस कर लीजिए, फिनिशिंग आ जाती है। और यहाँ से ये देखिए हम इसको तुरपाई करेंगे इस तरह मोड़ के, और पूरे गले पे भी तुरपाई होगी, कॉलर पे भी होगी, बैक साइड पे। ये देखिए ये मैंने तुरपाई कर ली और ये देखिए पूरे गले पे भी मैंने तुरपाई कर ली। कितनी खूबसूरती से बैक पे भी आया और फ्रंट पे तो बहुत ही खूबसूरत आया है। नेक्स्ट वीडियो के साथ बहुत जल्द आएंगे। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।